आज की हमारी हिंदी कहानी एक औरत पर है जो एक इमोसनल स्टोरी है अरे रानी, ओ रानी, सो रही हो क्या अभी तक? रानी की जेठानी जोर जोर से चिला रही थी, घर के आंगन में खड़े होकर रानी यानि मैं, तभी मैं भागती हुई अपने कमरे से निकली और बोली दीदी आ गई मैं जेठानी बोली, रानी तुम्हारा नाम रानी है, तुम रानी नहीं हो मैंने तुम्हें रात में ही समझाया था कि सुबा को जल्दी उठ जाना तुम्हारी मुँ दिखाय की रस्म है मैंने बोला कि देदी रात को नीन ही नहीं आई जगे नहीं है और मन में थोड़ा डर था कि सुबा आंख नहीं खुली तो रजनी दीदी हस्ती हुई बोली रानी मेरी प्यारी देवरानी जल्दी से गुंगट कर लो अगर माजी आ गई तो हंगामा हो जाएगा मैंने गुंगट किया ही था तभी माजी वहां आ गई और करकडाती आवाज में बोली चलो अब क्या यहीं गब सब माती रहोगी तुम दोनों हमने चलना सुरू ही किया था तभी माजी ने रजनी दीदी के कंदे पर हात रखा और बोली पता है ना कहां से जाना है और कैसे जाना है माजी ने बोला कि जब भी कोई बड़ा तुम्हारे सामने खड़ा हो तो तुम हमेशा घूंगट में रहना और कम से कम अपने बड़ों के सामने आना और बिना घूंगट के तो कभी नहीं रजनी दिदी कुछ बोली ही नहीं बस अपना सर हिला कर हां बोल दिया मैंने भी बस अपना सर हां में हिलाया मा जी के जाने के बाद मैंने पूछा रजनी दिदी आप तो स्कॉलर हो और इन सब चीजों को कैसे निभाती हो रजनी दिदी मुस्कराई और बोली कि मैं थारे जेट चीज से बहुत प्यार करती हूँ इसलिए अभी तक चुप चाफ सब चीजे निभा रही हूँ मैं कुछ नहीं बोली और चुप चाफ रजनी दिदी के साथ घर के बाहर वाले कमरे में जाकर बैठ गई वहाँ पर एक पडोज की आंटी जी बैठी थी वो बोली कि यह कैसे बहु आई है ससुर जी सामने खड़े हैं और यह यहाँ बैठी है मुझे कुछ समझ ही नहीं आया मतलब रजनी दिदी बोली कि आंटी जी अभी नई बहु है यहाँ के रिती रिवा सीखने में थोड़ा समय लगेगा रजनी दिदी मुझे वहाँ से उठा कर मेरे कमरे में छोड़ दी छे महिने यूही छोटी छोटी चीजों में बीद गए फिर एक दिन मैं राहुल के साथ साड़ी लेने गई राहुल का फोन आया और वो दुकान से बाहर बात करने चला गया साड़ी की दुकान पर मैं बेधड़क होकर साड़ीया देख रही थी तभी साथ में बैठे हुए अंकल जी खासे एक बार फिर दो बार फिर तीन बार मैंने साड़ी वाले भैया से बोला कि भैया इन अंकल जी को पानी दे दो बहुत खासी हो रही है इन्हें अंकल जी भड़क उठें और बोलें क्या बत्तमीज लड़की है ये कुछ शर्म लिहाज है या नहीं इसे दुकान पर हंगामा देख राहुल बाहर से भाग कर अंदर आया और अंदर आते ही अंकल जी के पैर छू कर बोला मामा जी आप यहाँ मैं घबरा के दुकान से बाहर निकल आई एक लंबा गूंगट करके गाड़ी में बैट गई राहुल बाहर आया और गाड़ी में बैट कर गाड़ी बहुत तेज चलाने लगा मैंने धीमी आवाज में बोला गाड़ी बहुत तेज चला रहे हो कहीं एक्सिडेंट ना हो जाए हम घर पहुचे ही थे तभी मा जी जोर जोर से चिलाते हुए बाहर आई देखो आ गई ये जानी साहिबा खांदान की इज़त मिट्टी में मिला कर तभी रजनी दिदी आई और बोली मा जी मेरे शादी को 6 साल हो गए है मैं अभी तक मामा जी को नहीं जानती ये कैसे जानेगी मा जी जोर से चिलाएं देखो कैसे चपर चपर जबान चल रही है इस रजनी की कभी राहुल सबकी बात काटते हुए बोलें कि मा ये दोनों सही बोल रही है अगर ये हमेशा गुंगट करके ही रती हैं तो ये मामा जी को कैसे पैचानेगी और मा आज मामा जी के फोन पर तुमने पुरे घर की शानती को भंग कर दिया है ये वो ही समाज है जिसने सीता मैया पर भी उंगली उठाई थी पिता जी और जेट जी ने भी अपना पक्ष राहुल के साथ ही रखा मा जी थोड़ी देर सोचने के वाद वापस रजनी दिदी और मेरे पास आई और बोली कि तुम दोनों को अपनी मर्यादा पता है मुझे उमीद है कि तुम दोनों कभी भी मेरा सिर्श शर्म से नहीं जुगने दोगी हम एक ही परिवार के शदसे हैं हमें हमेशा साथ रहना है अच्छा वक्त हो या बुरा वक्त हर शदस्य को अपनी मर्यादा पता है मा जी ने मुझे और रजनी दिदी को गले लगा लिया दोस्तो अगर हिंदी स्टोरी सास बहु की कहानी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके धन्यवाद